नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता और आप सभी लोगों का Beauty tips Namrata channel पर स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने बालों को लंबा, काला, घना, सिल्की, शाइनी बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो देखना पूरा। दोस्तों, मात्र 20 दिन में आपको ये रिजल्ट मिल जाएगा और आपके जो बाल हैं लंबे, काले, घने, सिल्की, शाइनी बिल्कुल नेचुरल तरीके से हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और दोस्तों में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें लेना होगा दोस्तों नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल का तेल बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी ले ली है और अब इसमें हम डाल देंगे नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, नारियल का तेल सर्दियों के मौसम में जम जाता है। तो आप क्या करें, गुनगुने पानी में इस डिब्बी को रख दीजिए, तो इससे आपका जो नारियल का तेल है ये पिघल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने करीबन दो चम्मच नारियल का तेल ले लिया है, दो छोटा चम्मच मैंने नारियल का तेल लिया है। और दोस्तों, ये जो नारियल का तेल होता है ये हमारे बालों को सॉफ्ट बनाता है, शाइनी बनाता है, यानी कि चमकदार बनाता है। क्योंकि दोस्तों, इस नारियल के तेल में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, जैसे कि fatty acid, antifungal, antioxidant, antibacterial और एंटीवायरल गुण, जो कि ये हमारे बालों को चमकदार बनाता है, मुलायम बनाता है और बालों से जुड़ी कई समस्याओं को ये समाप्त करता है, बल्कि सभी समस्याओं को ये खत्म कर देता है। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे दोस्तों विटामिन ई का ऑयल। ये देखिए, यहाँ पे मैंने विटामिन ई का कैप्सूल लिया है और ये विटामिन ई ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें होता है एंटीऑक्सीडेंट गुण। ये हमारे बालों को क्या करता है दोस्तों, विषैले पदार्थों से बचाता है, हमारे बालों को हर एक तरीके के इन्फेक्शन से बचाता है, बालों की जड़ों को ये मजबूत बनाता है। साथ ही साथ हमारे बालों को, जैसे कि दो मुंहे बालों की समस्या हो जाती है, तो दोस्तों उस समस्या को ये खत्म करता है और आपके जो बाल है बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे, घने हो जाएंगे, लंबे हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे, शाइनी हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक विटामिन ई का कैप्सूल मैंने इसमें डाल दिया है, यानी कि ऑयल डाल दिया है। तो अगर आप इस तरीके से थोड़ा ज़्यादा सा बनाना चाहते हैं तो चार छोटा चम्मच अगर आप तेल ले रहे हैं, सरसों नारियल का तेल ले रहे हैं, तो आप इसमें दो विटामिन ई का कैप्सूल डाल सकते हैं। और यहाँ पे जैसा कि मैंने नारियल का तेल लिया है, तो इसकी जगह पर आप सरसों का तेल ले सकते हैं, जैतून का तेल ले सकते हैं और इसकी जगह पर आपको इच्छा हो तो तिल का तेल भी ले सकते हैं, तेल कोई सा भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सारे तेलों में आप बस क्या करें, जो कोई सा भी तेल ले लें और उसमें बस विटामिन ई का एक कैप्सूल मिला लीजिए। आप देखना कमाल का आपको फायदा देखेगा देखेगा अपने बालों में। आपके बालों का हर एक प्रॉब्लम खत्म होकर के आपके बाल लंबे काले घने हो जाएंगे, आपके बाल बिल्कुल मुलायम सिल्की शाइनी हो जाएंगे, आपके बालों का झड़ना खत्म, आपके बालों की डैंड्रफ खत्म और आपके बाल नेचुरल तरीके से काले हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों तेलों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब आप इस तेल को अच्छे से अपने बालों में लगाइएगा। बालों में आप कभी भी लगा सकते हैं, जब आप जिस दिन आप बाल धोने जाएं उसके एक दिन पहले आप बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में अच्छे से आप इस तेल को लगाइएगा। लगा करके आप क्या करें, मसाज करिए। मसाज आपको करीबन 10 मिनट तक करना है सर्कुलर मोशन में, और 10 मिनट के बाद में आप इस तेल को अपने बालों में लगा रहने दीजिए। अगर आप रख सकते हैं इस तेल को अपने बालों में तो रात भर के लिए छोड़ दीजिए, और अगर आपके पास में नहीं रात भर लगाना चाहते हैं तो करीबन इसको 3 घंटे तक जरूर लगाएं और आपको इसका रिजल्ट खुद दिख जाएगा। दोस्तों बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपके बालों में शाइनिंग आएगी, चमक आएगी, आपके बाल बच्चों जैसे सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप इस नुस्खे को हफ्ते में 3 बार यूज करिए और आप फिर इसका रिजल्ट खुद ही देखना, क्योंकि दोस्तों ये जो तेल मैं आपको बता रही हूँ, इस तेल से आपके बालों को हर तरीके के विटामिन मिलेंगे, मिनरल्स मिलेंगे, आयरन मिलेंगे, जिससे कि आपके बालों की हर एक समस्या समाप्त हो जाएगी, यानी कि जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों आप इस नुस्खे को यूज करिएगा और लगातार यूज करें। कुछ दिन आप इसका प्रयोग करेंगे, यूज करेंगे अपने बालों में, तो आपको इसका रिजल्ट खुद दिख जाएगा। तो दोस्तों इस तेल को आप लगाइए, आप चाहे तो 3 घंटा रखिएगा या फिर आप इसको रात भर के लिए छोड़ दीजिए और दूसरे दिन अपने बालों को शैम्पू से साफ कर लीजिए। तो दोस्तों ये नुस्खा आप जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं फ़ायदा मिला है नहीं मिला है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें।